में दिया गया है question making order out of chaos what was the early attempts at the classification of elements. तो यहाँ पर क्या है कि कौन कौन से अटैम्प्ट्स किए गए थे एलिमेंट्स को क्लासीफाई करने के लिए, ठीक है, या फिर ये पूछा जाता है कि किसके बेसिस पे ये जो element है उनको क्लासीफाई किया गया था। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या बताओगे, जो साइंटिस्ट थे उन्होंने यानी कि क्लासीफाई करने के लिए एलिमेंट्स को बहुत सारे बहुत सारे अटैम्प्ट्स किए थे। जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने बहुत सारे अटैम्प्ट्स किए थे कि एलिमेंट्स को क्लासीफाई करने के लिए। कैसे किए थे, उनकी प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग, ठीक है, on the basis of similarities and dissimilarities in the properties. उन्होंने उन एलिमेंट्स की सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटीज़ के बेसिस पे, ठीक है, उनको क्या किया था, क्लासीफाई किया था, किनको, एलिमेंट्स को। और उनको जैसे कि उनकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बेस पे उनको डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर प्लेस किया गया था। तो सबसे पहला अटैम्प्ट जो एनी एलिमेंट्स को क्लासीफाई करने के लिए किया गया था, ठीक है, firstly attempt to classify the element as metal and non metals. कौन कौन से थे जो फोर पीपल थे जिन्होंने पीरियोडिक टेबल पर वर्क किया था। सबसे फर्स्ट थे Dobereiner Triad, जो फर्स्ट थे यहाँ पर वो थे Dobereiner Triad. फिर सेकंड थे Newland law of octave, third थे मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल और फोर्थ था मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। तो यानी कि जो Dobereiner Triad था उन पे उन्होंने डोबर्नियर ने ही वर्क किया था न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव पे। अब आप फर्दर पढ़ोगे कि ये वाली पीरियोडिक टेबल थी और इन पर किस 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 साइंटिस्ट ने जो है वर्क किया था। तो आगे देखो यहाँ पर सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कि Dobereiner Triad होता क्या। इन द ईयर 1817, यानी कि 1817 में कौन से साइंटिस्ट थे। अब ये देखो यहाँ पर सिर्फ डोबर्नियर नहीं, जॉन वोल्फगैंग डोबर्नियर थे जो कि एक जर्मन के केमिस्ट थे, ठीक है। उन्होंने उन एलिमेंट्स को जब भी उन्होंने डिस्कवरी या क्लासीफाई करना स्टार्ट किया एलिमेंट्स को, जब भी उन्होंने क्लासीफाई करना स्टार्ट किया था एलिमेंट्स को, तो उन्होंने कैसे यानी कि अरेंज किया था एलिमेंट्स को, उन्होंने अरेंज किया था element को उनकी सिमिलर केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग ग्रुप्स के अंदर। फिर उन्होंने कुछ ग्रुप्स को आइडेंटिफाई किया जिसके अंदर हर ग्रुप में उन्होंने तीन एलिमेंट्स रखे थे। इसीलिए क्योंकि हर ग्रुप में उन्होंने तीन एलिमेंट्स रखे, इसी वजह से इसका नाम दिया गया था ट्राइड्स, ठीक है। उसके बाद है डोबर्नियर। जो डोबर्नियर होता है ना वो क्या शो करता है, when the three element in a triad, जब भी तीन element एक ग्रुप में है, एक ट्रायड में है, उनको कैसे रिटर्न किया गया, कैसे राइट किया गया, written in the order of increasing atomic mass, उनके एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग उनको राइट किया गया था। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि atomic mass of the middle element, उन्होंने क्या कहा था कि जैसे ये लगा लो आपके पास दिया गया है एक का 6.9, ठीक है, सेकंड का दिया हुआ है 23, फिर थर्ड का दिया हुआ है 39। तो उन्होंने कहा था जो ये मिडल वाला है ना आपका, ये मिडल वाले का एटॉमिक मास आप कैसे निकालोगे? फ़र्स्ट वाले से प्लस में जो थर्ड वाला होगा उसके एटॉमिक मास को डिवाइड कर दोगे अगर टू से, तो इस मिडल वाले का एटॉमिक मास आपको मिल जाएगा। और यही जो है इन्होंने कहा था, ये था इनका ट्रायड प्रिंसिपल ऑफ डोबर्नियर, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पास, क्वेश्चंस में क्या दिया गया है, जैसे ही अभी आपको बताया मैंने कि एक एटॉमिक मास सिक्स पॉइंट नाइन ये फर्स्ट का है, फिर यहाँ पर ट्वेंटी नाइन पॉइंट ज़ीरो इन्होंने दे दिया यहाँ पर, फिर उसके बाद यहाँ पर है थर्टी नाइन। अगर आप फाइंड आउट करोगे तो आपको ट्वेंटी थ्री मिलेगा। कैसे? सिक्स पॉइंट नाइन को प्लस कर दोगे थर्टी नाइन से और डिवाइड कर दोगे अगर टू से, तो ये आपका मिल जाएगा आपको मिडल वाले का एटॉमिक मास जो कि ट्वेंटी थ्री होगा। उसके बाद नेक्स्ट आपका लिमिटेशन क्या थी, जब भी डोबर्नियर ने क्लासीफाई किया था एलिमेंट्स को, कैसे किया था, एक ग्रुप में उन्होंने तीन एलिमेंट्स को रखा था जिसका नाम उन्होंने क्या कहा था, ट्रायड्स। लेकिन जब उन्होंने क्लासीफाई करना स्टार्ट किया था, कब किया था, इन कब किया था, इन एटीन, इन एटीन हंड्रेड में, ठीक है। जब उन्होंने एटीन हंड्रेड में क्लासीफाई करना स्टार्ट किया तो उन्हें नेचर में थर्टी एलिमेंट्स मिले थे, थर्टी एलिमेंट्स, लेकिन वो क्लासीफाई कर पाए थे सिर्फ थ्री ग्रुप्स को, थ्री ग्रुप यानी कि नाइन एलिमेंट्स को। तो यहाँ पर क्या था, वो सारे थर्टी के थर्टी को क्लासीफाई नहीं कर पाए थे, तो वो इन्हीं की लिमिटेशन थी कि Dobereiner could identify only three triads, यानी कि तीन ग्रुप्स को आइडेंटिफाई कर पाए थे नोन कि जितने भी उस टाइम पे नोन थे, ठीक है। तो इसी वजह से जो ये सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन थी ना ट्रायड का, वो यूज़फुल नहीं रहा था। नेक्स्ट, जैसे देखो यहाँ पर दिया हुआ है कि कौन कौन से थ्री ट्रायड्स उन्होंने क्लासीफाई किए थे। फर्स्ट ये था, सेकंड ये था और थर्ड ये था। उसके बाद ये निकाल के भी दिखाया हुआ आपको कि एवरेज जो है मिडल वाले का कैसे निकलेगा, वो अपर और लोअर वाले दोनों को अगर आप दोनों को प्लस करके डिवाइड कर देते हो तो मिडल वाले का आपका एटॉमिक मास यहाँ पर निकल जाएगा, जो कि इनकी एक प्रॉपर्टीज थी, ठीक है। उसके बाद आपको इतना समझ आ गया। फिर उसके बाद how many elements are known today, आज के टाइम में कितने एलिमेंट्स हैं जिनके बारे में आपको पता है, ऑफकोर्स वन एटीन, ठीक है। उसके बाद कौन से ऐसे जर्मन साइंटिस्ट थे जिन्होंने एलिमेंट्स को अरेंज किया था in the form of triad, किन्होंने किया था, जे डॉट डोबर्नियर ने किया था। फिर उसके बाद फिर आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि what was the basis of, कैसे आप ट्रायड फॉर्मेशन को किसके क्या बेस, किस पे बेस्ड है ट्रायड फॉर्मेशन, तो जो डोबर्नियर है, डोबर्नियर ने क्या कहा था, डोबर्नियर ने, ये डोबर्नियर साइंटिस्ट ने क्या शो किया था कि उन्होंने एक ग्रुप लिया, उसमें उन्होंने तीन एलिमेंट्स को प्लेस कर दिया था, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, ठीक है। और कैसे किया था, इंक्रीजिंग एटॉमिक मास में कि पहले फर्स्ट वाले का ज़्यादा होगा, फिर सेकंड, फिर थर्ड, ऐसे, ठीक है। और उन्होंने क्या कहा था कि मिडल वाले का जो एटॉमिक मास होगा वो एवरेज होगा किसका, फर्स्ट और लास्ट का या अदर टू एलिमेंट्स का। इसी को हम बोलते हैं ट्रायड प्रिंसिपल ऑफ डोबर्नियर।
उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है why was the system of classification of element into triad was not useful. जो ये system of classification of element triad के अंदर थी, ये यूजफुल क्यों नहीं थी? क्योंकि डोबर्नियर ने could identify only three triads. वो थर्टी एलिमेंट्स में से ना सिर्फ थ्री ट्रायड्स को ही आइडेंटिफाई कर पाया था उस टाइम पे, इसी वजह से ये यूजफुल नहीं रही थी क्लासिफिकेशन। फिर how many elements were known in the year eighteen thousand, eighteen thousand में कितने एलिमेंट्स नोन थे? थर्टी। फिर आप ये क्वेश्चन खुद से फाइंड आउट करोगे। फिर नेक्स्ट आता है आपके पास न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव।